पंच तत्तो में सेक तत्त, पंच तत्त याकी बस्तु नाही किसु भेत, रश्व आश्व आश्व दितु भी बीद भड़त, किष्ण दाश्क विराजगु श्रमी बताते हैं, पंच तत्त जो है, याकी बस्तु है, भगवान, प्रकाश, अवतार, शक्ति, भगतो, श्रायंग भगवान चैतन्य महाप्रु, प्रकाश नित्तनंद प्रुह, अवतार आद्धैत आचारियो, शक्ति गदाधार, और भगतो, स्रिवाश पंडित, तो गदाधर पंडित राधरानियादी गोपियों के साइट से है, अवर जितने भगतो है, दाश्रो, वाष्रलो और शक्तो, इस भगतो की पदिनीदी के हिशाब से श्रिवाश पंडित को चुना गया, तो आप लोग देखेंगे कि ये, ऐसे ही किसी को नहीं चुना गया है, श्रिवाश पंडित को चारियो ओर से पुरिक्षा किया गया है, महाप्रु के इस पंचतत्त्त में खड़े होने के लिए क्या क्या उनको इंटर्वु देना परा क्या यगवता है और कोई हर और चारी और से उनको महाप्रु ने परिक्षा किया है कोई बोलेगा भाई उसको पार्शेल्टी किया कि स्रिवाश को रखा अरे भाई उसके चरित्र तो देखो क्या उनने अपने चीवन में शक्रिपाश किया है तो इसके बाड़े में बंगलादेश स्रिहटो पंडित परा अभी सिलेट जिला है जलधार पंडित उनके पास पोत्रों थे पास पोत्रों में से नुलिणी पंडित जो है पहले ही उनका गौमन हो चगा था उसके बाद प्रधान दो बचे स्रिवाश पंडित स्रिराम पंडित स्रिकांतो तो ये चार भाई है स्रिहट से जलधार पंडित गंगा निवाश करने के लिए आखे कुमार हट में जहाँ इश्चार पुरिपात के जनवस्थान है उदर आके रहने लगे और नवद भी एक घर बनाए है तो काल करन उनके पिताजी चले गए और बसपन से स्रिवाश पंडित ऐसी बदमाश थे ऐसे बदमाश थे कि भक्षादू को चिराने वाले कोई भक्ती कोई कारियों नहीं करने वाले है सभी विपरत चिराने वाले है निंदा करने वाले बदमाशी करने वाले है 16 साल तक है इसी गया भी तक है एक दिन रात शोय हुए थे एक देवता आके उनको शपन दिखाया हे ब्रामन आभी तुम सतार्क हो जाओ शबधान हो जाओ चूभी मजग चूभी ये किये है शडरत किये है अभी श्रीयस हो जाओ एक शाल तुमारा पड़मायू है घंटी बाज दे गई एक शाल में घंटी बाजेगा तुमारा मन एक लिए हरके डरते हैं तो श्रीयस हो गया तो ये खी शाल मुझे और जीना है अभी मुझे क्या करना चाहिए क्या करना चाहिए तो उनकी मन तुरंट श्रीयस हो गया पड़िवर्तन हो गया और ऐसे किसी को चेरे मजा करना ये करना निंदा करना ये शोभी कारियों से उन्हें बिल्कुल विरात हो गया तो ये एक शाल में उनके मन में ये शोस लिए कि मैं कैसे एक शाल में कुस कर लो अधि पुरान अधि बहुत कुस देखा पुरान अधि देखके उन्हें भगवान के नाम मिला और भागबास्रवन तो नवद्दे में आउर एक बड़े पंडित थे जिनके नाम थे दिवानन्द पंडित ब्रमचारी थे बहुती प्रशित भागबात में बहुती परंगत थे नवद्दे में जाने माने बेखती थे उनके दिन भागबाद शरुबन करने के लिए जिस दिन उनका शमाय हो गया जानते कि ये कि आज ही वो शाल पूरुन होने वाले हैं उसे दिन भागबाद स्रोवन करने के लिए द्वानन्द पंडित किदर गया बादन्द किसी जए से चबुतर बना हुआ चबुतर के साइड में बैठी हुए थे भागबाद सुन्ते सुन्ते शमाय आगया अगया मुर्चित हो के शमाय आगया प्राहन निकाल के गिर पड़े इसी शमाय महाप्रुव के अवतरन नहीं हुआ महाप्रुव आए एक थापर लगाया एक थापर का लगाके उनको पुण्ड जीवित कर दिया उनको जीवन शलिया है समस्त पडिवर्थन कर दिया और नारद रिशी की शक्ती को आफेश कर दिया तो नारद रिशी पूरवजो किष्ण निल्लादी में नारद रिशी है ये नारदी श्रिवाश पंडित के रूप में अबत्रिग तब से श्रिवाश पंडित उनका दुब़रा जनम मिले और तब से भक्ती भावापन्न हो गया नाम अधी करने लगे गिरास्ता बेवा करके गिरास्तादी बन गए तो यह पहले सी भक्तो था चैतन महापुबलता नारा की हुंकार सिर्वाशे रुच्चो उच्चो किरतन और नारा की हुंकार अध्यत चरियो क्रदीत हो गया उनने पहले प्रचार करने का कौशिश किया काम नहीं बना बोला उनको आना परेगा वह नहीं आने से काम नहीं चलेगा शंकल पकड़ लिया पुझा करने के लिए कि उनको शास्त्रों भी जानते है कि इस कली मावतार नहीं है नाम रुप में कली काल मावतार है लेकिन फिर भी नहीं पतिगा किया लाके ही छोरूंगा तब मेरा नाम होगा अद्देईतो तब कृष्ण वश्यकोरी बेन को नारोधना सालगडाम को तुलशी और गंगाजाल दे के प्रार्थना किया तो उनके चिल्ला आते थे उपर के उर देखते थे और चिल्ला थे आओ आओ भगवान को पुकारते थे और नाम करके चिल्ला थे और भड़ीदा स्रिवाश की उच्चे शंकिरतन मेरे आने का ही कारण है पहले से लिघ भगतों थे, चार भाई मिलके किर्टन करते थे नवद्दे में आना कानी होते थे कि आज मुस्लिम की राज्य है ये शंकिर्टन कर रहे लोग चैतन्न महा प्रकाठ होके गयास से बापोश है और महापुरू बड़े उद्दंड महापुरू भी थे भक्तों को चिराते थे भक्तों नहीं चाहते थे अपने शमाय को नश्ट करने के लिए फेर भी पकाल लेता था बोला इसका अर्थे बोलो बैकरन की शुत्रों की ए शब से नाना केबल बाते करते थे उसका तो भक्तों लोग सुशते थे हमारे इससे शमाय प्यार्थ हो जा रहा है तो भागते थे लेकिन उपकाल लेते थे तिया इससे भागतों लोग जानते थे कि यह इतना शक्तिशली है यादी यह हमारा गुष्टी में आ जाता तो हम लोग कोई भी दूसरे माया वे दिखाया इससे हेलाच से इस आपको हरा देता था तो एक बार स्रीवाश आदी की प्रणाम किया स्रीवाश ने आशिरवाद किया आशिरवाद किया कि आपको कृष्ण में भक्ती हो किष्ण में भक्ती हो तो इदार इस अध्धाय में बिद्नावंदा स्ठाकर बताते है कि टिष्ण भक्ती वैशनव के शेवाद से महापरु शयम अपने हाथों से स्रीवाश आदी की कप्रे निचोर देते थे कप्रे टोकड़ में लाते थे बास की जए तोकड़ी होते न उसमें लेके आते थे कप्रे दोके यह कोई आधर हो जाते ते महापरू सेद में लखे चलते थे इसके घर पर कि गंघामा्ति कूश की घास आथ मी दे देते थे इसलिए तरहततर के शेवा के मोकार ढूंते थे महापरू वश्मजवके महापरू भोलता है कि वश्मजवके करने से कृष्ण भुक्ति होते हैं इसलिए वैष्ण भुक्ति शेवा करते थे तो आशिरवात किया तो महाप्रुव भी गया से आके उनकी मन परिवर्तन हो गए एक दिन ऐसी ज्यादा काजिया मिर्दंग तोड़ दिये भक्त लोग को डराया और जो दूस्टों लोग थी ओ लोग भी बड़े प्रेशान हो गए बोलते हैं अच्छा भक्त लोगाई से किर्टन कर रहे हैं तिस से मुष्लिम लोग को तंग करेंगे तो बोले अच्छा कोई मुष्लिमी आदी आजागा पकारण में हम लोग पकड़ा देंगे सिरिवास पंडित आदी को कि भाईया हम लोग कभी किर्टन नहीं करते हैं हम लोग बड़े अच्छे विक्ति है किर्टन नहीं करते हैं मुस्लिम की साथ देते हैं और यह लोग किर्टन करते हैं तो और दूसरा को बोलता है कि उसको घार आदी तोर के गंगा में फेख दूँगा ते ऐसे ही परिशान करते थे आप लोग यह माझ सोचों कि अब भी प्रचार में प्रविलम है पहले से ही शमेश्चा चल रहा है प्रचार में नित्ता नंदु को मार के श़र तोड़ दिया तो ऐसे ही परिश्चिती में स्रिवाश डर गए यदि भी जानते है भगवान सब के रक्षा करेंगे जो भी है फिर भी एक घर में ठाकुरी जी के घर है इसमें दरवजा बंद करके नर्शिंग भगवान को पूझा कर रहे थे महापरू गंगा जी में टहल रहा था इसी शमाए एक गाय चर रही थी पानी पीके उगाय उच उचा करके भागने लगे भगवाए महापरू का वेशा गया उदार से भागवाग क्या है शिरिवाश के घर जीज घर में बैठे थे दरवाजा लगा के उसमें लाट लगाया महापरू लात लगा के ठागुरुजी के आश्वन शालगरमादी गूद में लेके उसमें बैठ गया बोला क्या किस का ध्यान कर रहे है किस का पूजा कर रहे है सिरिवाश आग खुल के देख जिसको ढूण रहे इस तरह सम्मुक में हैं देखते हैं जगनात मिस्टर के पुत्र निमाई है और बोला मेरे पूजा कर मरा इस तुदी करो मेरे पूजा करो और घर वाले शब को बुलाओ और तो किस के लिए ड़ता है सिरिवाश किसके लिए अध्र मन में डर है मैं शब के हिरदाय में हूँ मैं यदे किसी को प्रणाद दूँगा क Kerry करिका लाओ तो अभी उपकार सकते हैं तो नहीं पकार सकते हैं मुस्लिम हो कोई कोई ही जीव हो जो सिंस्त्तर जीव है वह भी आपको नहीं काड़ सकते हैं वो भगवान उसके हिरदाय में है मना करेगा तो सत्तो क्रिष्ण भाव है जाहारो सोरी रे अग्नी ब्याग्रो शर्पो तारे लंगी ते ना पारे सत्त बास्तो भी करिदे क्रिष्ण की भाव किसी में है तो अगनी ब्यागर शडपो आदी आदी में शब को जा जाते हैं शब उनको लंगर नहीं कर सकते हैं तो अब डरता क्यों है मैं तु हूँ ना मैं बताओंगा तब ही आपका पकड़ेगा तो बुला यदी तु मान भी लेता है कि पकार के ले जाएगा तो मैं उस नाओ में पहले जाऊंगा और जाकर पुछूँगा इतरव मुला काजी शब को बुला के ला और पोशू पोशू को लाऊंगा पोशू पक्षी के लिकाऊंगा बोला इज़ोगा अल्ला बुला नहीं बुला पाएगा मैं शब को और अल्लाव भगवान के नाम बोला के सब को रुला दूँगा, तो यायसे नही कर पाते तो हमारा किर्थन के माना करता है य। यायसे मैं पूछूँँगा, तो तु मढद मत धर्मत तेह बिश्वास नही हो राए। तो माली नारायनी शोटी सी चाट साल की विच्ची तो बला नारायनी परिक्षा महापुरू कैसे प्रेम्दान करेंगे पत्रा पत्रों कुपात्रों सब क्रेम्दान करेंगे इसका पहले न परिक्षन नारायनी के उपर हुआ नारायनी को पर परिक्षय कर दिये कि नारायनी अब कृष्णवाल के रो ऐसे महापुरू का आग्डा पाते हुई नारायनी ने कृष्ण बोलकर रष्ट शात्तिक विकार रोमान चे कंपो अस्रू गदगद पुलात शबकूस दिखा दिया रोने लगे लूटने लगे और किष्ण भाव प्रेम हो गए तो स्रिवाश भी देखे तीसे परकर महापुरू स्रिवाश के अंगन में किर्टन पराणम एक साल तक किर्टन हुआ था एक साल किर्टन हुने के बाद एक दिन आशिरवाद मंगा मांगने बताया तो अद्धित आचारियों ने बताया प्रभू आशिरवाद देंगे तो मुझे ये आशिरवाद क्योंकि उस केर्टन में केबल अंतरंग भक्त जो है महापुरू के पारशाद है यही उनको भाग ले पाते थे दूसरे को भाग नहीं मिलता था तो अद्धित आचारियों मंगा कि प्रभू मुझे आप आशिरवाद देना है तो ये जूबी है इस्त्री वैश्रों शुद्रों प्वतीत चंडाल सब को इस प्रेम को समोभाव में बितरन करना है यही देना है तो पुर मुझे ही देजिए उसके बाद से किर्तन बाहर कमने की बाहर शुड़ हो गया नगर नगर में किर्तन प्रणम्ब हुआ स्रिवाश के घर पे भक्त के शंपर्त में अधिके कोई आते तो उनके क्या का हो तो उसके घर पे कोई पोशु होते है तो उसके क्या हाल होते है एक दिन एक दिन सिर्वाष नित अन मिना ख़ए परोव रहती था बहदूद। कभी कपड पहने हैं, कभी नहीं भी पहना हैं, बच्चे ज़ीचे गुमते हैं और अपने भोजोन जोग भोजोन करना है प्रशाद सेवा करना हाथ से कोभी नी उठाके खाते माली नी जब खिलाएंगे बच्चे के जैसे तावी नित्तनन्द खाएंगे ऐसे नित्तनन्द रहते हैं तो एक दिन महापुर्व परिक्षा करने लगा कि इसरी अबड़े उधर भेक्ती हो खिला क्या बात पो इह अबड़व आप कि अपने दिन रखा दूसरी बत निए जाती कूल पाती कुछ पाता है आपको एल आप स्वस्तिक ब्रामून हो अच्छे ब्रामून हो आप इनको रखा आपक्षे निग्वांगे निकाल देंगे क्योंकि एंग कोई कुल की ठीकना नहीं आवदूद कहा से इंग कोई ठीकना, जननमा पता है किसी को अबराह्मन बलता है जननमा को अप्रामन लिया तो इसके क्यो रखा सरेवाज गंबीर होगाय, प्रफू मुझे परिक्षा करना आपके लिए उचीत नहीं है आगे देने जई इव तोरे भजे शेई मर प्रान नित्तान अंद तर देहो तो महापुरू सिरिवाष ने बताया प्रफू मुझे परिक्षा नहीं करना चेह एक दिन भी आपका जो भजन करते है गोरंग के भजन कोई भी वेकती एक बार करते है सिरिवाष बलते है वो मेरा प्रान के बराबार है और नित्तान तर देहो है नित्तान अंद जो आपका शडिर है आपका येकी आत्मा है दूई के बल देहो ये दू है तो आप दोने येकी है तो हाँ आप ऐसे मुझे परिक्षा नहीं करना चेह तो मदीरा जावन जाज धरे नित्तान अंद यदि वो शड़ा पिने का उद्री जाए वो इस्तिरी को पकाल ले फेर भी वो नित्तान अंद राय है और मेरे मन में कोई भी किंचित जराशा भी कोई भेद भाव नहीं आशकते है तो इसी परिकार उनने परिक्षा किया और मेरा नित्तनंद यादे मेरा जाती, कूल, ध्रान, मेरा प्राण भी नाश कड़े फिर भी मेरे मन में को नित्तनंद को अन्नथा नहीं हो सकता है वाश्वाइंग भगवान, बलडाम जी है उनको अपने घड में राखाई, शोभग के बात है, इसमें अपना कूल जाए ध्रान, मान, कूल, प्रान भी चलाए तगलिप क्या है भगवान शात्मे है, भगवान अपको अपने घड पे असराई दिया प्रान भी चलाए तगलिप क्या है, ऐसे स्वमारपन होना है यह सब है शमारपन की स्विमा है कुछ भी हो जाए मेरा जाती, प्रान, धन, कूल, सब कुछ जाए गोपीलग ऐसी भजन किया लोग धर्म, बेदो धर्म, देहो धर्म कर्म, धर्जो लज्जा कि थेहदःम कर्म यह दूर्जम आत्म अज़ाय ठोल्ज़ करता आरान भर्षन सिर्व तै करे की तर्म कृष्णotte करें देहदःम Libra लोग धर्म कर्मों दोल्जम आत्मा षुक्त dru डेह षुक्त शब्हे को जब है ते आई से शमर्पित स्रिवाश पंडित है कि महापुरू इस बाग को सरवन करके गदगाद हो गए बला क्या बताया स्रिवाश तो तेरे दो तेन बार महापुरू उनको बताया कि तेरे कोई गड़िवी नहीं आएगा तेरे लक्ष्मी को भी भीक्षा मांगे तेरा घर में कोई बश्ति के कम नहीं होगा और तेरे घर की कुटे बिल्ली भी मेरा इस्तिर भक्ति प्राप्तो करेगा आप लोग बताईए आपने मैं सब को लेके बताता हूँ आभी तक इस्तिर भक्ति प्राप्त किया तो बोला तेरा कुत्त बिल्ली भी मेरा इस्तिर भक्ति मतलब वो भोत्यकता में बीचलित नहीं होगा भक्ति की कारियों से भगवान के चिंतन से भगवान के शेवात से एक मिनिट के लिए बीचलित नहीं होगा उसको बलता है इस्तिर भक्ति तो बहुत तेरा घर की जो कुते बिल्ली है ओभी मरा इस्तिर भक्ते प्राप्त ये तो पोशू भक्त घर की पोशू की इस्तिति है और अभिश्यवक की इस्तिति है महाप्रुव करतान करके कभी कभी गंगा में सनान करते थे कभी कभी सिर्वाश के घर पे सनान भक्त लोग सनान करते थे और महाप्रुव के सनान के लिए एक घरे पाने में ने कम से कम 308 घरा तो चाहिए तो जिस दिन सान घर पे करते थे तो वो काम करने वाली एक नकरानी थी इसका नाम क्या? दूखी गड़ी बे है मता पिता नाम रख दे दूखी दूखी को सरिवाश भोला प्रभुर की नहानी के लिए जल लेके आना गंगा जल लेकिन यह साथ भावना उनकी मन में थी कि बड़े आनुंद उल्लास के साथ उस्यवाल है एक बलते है कि एक बार किर्तन देखने के तो उनको स्ववग नहीं थी तिसलिए एक जलग साजल नायन में किर्तन दार्षन करती थी और बार बार जाके गंगा जल लेक्याते थी फेर महापरू के किर्पा निश्काम शेवा इस शेवा के प्रोभव शेवा को देखकर महापरू के हरदाय पी घल गए महापरू वो जानते है कि यह दूख ही मेरे सामने नहीं आशकती यह तो काम करने वाल एक नकरानी है यह मेरे शामने नहीं आशकती है तो मुझे ही किरपा करना परेगा तो प्रफु एक दिन किर्टन से उनका सनान मंडप की और गये जाके स्रिवाश से पुस्त है स्रिवाश जल कुन लेके आया चारी ओर चे सजा के रखते थे घरा को बहुत प्रेम से तो लाला के स्रिवाश बोलता है प्रफु यह दूखी लाई दूखी मिरा शेवा करता ह唉 और उदूखी नइ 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 इसके नाम शायत चाहितन निला में नामकरन एकी किये है दिख्षः पोरीवर्तन एकी एकी को दिख्षः दिये अगरे वोला आज एनके नाम दूखी दूख पाने वाले शुखी, तो आज एनके नाम आज से कोई दुखी नहीं पकरना शुखी, तो शारे स्रीवाश भी इस पुद्धी को दाशी पुद्धी हटा दिये, और शुखी, तब से हर भग तो उनके शुखी बोल के बुलाने के जो भगवन की शेवा करेगा, वो दुखी नहीं हो शकते है, वो शुखी रहेगा, यादी दुखी है, तो इसका कोई हेतु होगा, कोई कारण होगा, निश्काम ता नहीं है, कोई तुरूटी होंगे, किस के लिए शेवा कर रहा है, कोई हेतु होंगे, आई तो कि शेवा आप राग दिये शोखे तो बिन्दा मंदा स्ठाकूर बताए कि प्रेम जोगे भजिलेए किष्ण न पाई माथा मुराईले जम डंडो न एराई तो प्रेम योग भगवान चाहते है प्रेम भगवान चाहते है मुझे प्रेम करे प्रेम की भूखा है तो प्रेम केवल अच्छी तिलक लगा लिया शेविंग कर लिया योँ डंडो से बिन्दा मंदा स्ठाकूर के सब्द है योँ डंडो से उन नहीं बाशकते है प्रेम योग के साथ भजन करेंगे तभी क्रिष्णौ तो बोला बिद्धा धन कुले संधरियों में कुस भी नहीं है प्रेम जुगे तुस्ट है चोईतन्यो को शाई तो प्रेम योग से भजन करेंगे तभी तुस्ट होंगे भगवान तो शेवा के साथ प्रेम योग चाहिए शेवा को कभी भार ना समझे शेवा प्रेम से करना है पर ये शोभग के साथ हमें शक्ति मीला शरीर मीला मानव शरी मीला बरंदाम अंधाम में तो शेवाय करना है तो इसी प्रकार लुकी की पतिकरिपा हुआ महापुरू उनके घर पे किर्तन करते थे एक दिन स्रिवाश की एकी मत्रों पूत्रों की शर्तवियत ठीक नहीं था तवियत ठीक नहीं है तो महापुरू आगे शाम को हर देन के भाते किर्तन प्रणबा के स्रिवाश नित्त कर रहे है अरांद अनंद से नित्त कर रहे है इदर और बेमार कैसे था आभी प्रान जाने वाले आभी आभी जो भी है दो सार मिनिट दो चर गंटे में प्रान निकालने ही वाले है स्रिवाश कुछ भी महापुरू को शोचना नहीं दिया कोई भक्त को मेसेज नहीं किया कि किर्तन मेरे पूत्र की जहार लेटे हुए इधार आओ नहीं, उधार किर्तन कोई मेसेज नहीं दिया किसी को, कि मेरा पूत्र बिमार है किर्तन नहीं होगी आज किर्टन होगी बिरह बिरह किर्टन तो भागबाद्धन पोचाने का किर्टन कुछ नहीं बताए हैं महापुर्फन आगया राज से शडंट टृ sun tut method every day तो किरतन एक दम जैसे को हो नहुँची हाई जैसे हर दिन आनूंद से राजी नासे रिखा मिन खूषिश्वहा हृ निद्या बन्डem रात शंद हो तो र ihr ? चोँविष मिनित गेड़ है तो शाट डंडो में चोवीश घंटा है, कितना मिनिट पढ़ता होगा तो चाट डंडो जब राथ हुए तो उसी समाज पुत्र का देहान धो गया स्रिवाश आ गया, माताजी लोग रो रही थी उनकी पत्नी है, वाय की पत्नी है तो माता जी लग रो रही थी तुरंट करीव श्रिवास के कान में आया तुरंट प्रणाम की आगे माता जी जहाँ पे श्रिवास के पुत्रों शड़िर सुर आके देखते है कि पुत्र की प्रलग गमन हो गया परोम गंभीर भक्तो महा तत्त गनी इस तरीलो के शंबदिते लागी लेना पनी परोम गंभीर परोम गंभीर गंभीर की गंभीर तो है है परोम गंभीर महा तत्त गनी बिरंदावंदा स्ठाकुर मुले जी ऐसे भक्तो को उपमा देने के लिए उनको क्या शब्द मिला परोम गंभीर महा तत्त गनी स्रिवास क्या है? पर्वम गुम हीर है और महातक तक जफ़ी है इस ती लोग समझाने लगे कि आप लोग रोना बंद करो अच्छा बच्चा रोह मन गया मताजी नहीं रोगी? नहीं रोगी मताजी? नहीं रोगी? स्रिवास बोलता है नहीं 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 रोशकती है बिल्कुल नहीं रोशकती है तो बिल्कुल नहीं रोशकते हैं आप लोग नहीं जानते हैं उन्तु काल में यदि कोई कृष्णो नाम के बला स्मानन करें उसका पड़ंगोदी प्राप्तों होते हैं और उस नामी शयम नाम करके प्रेम से कर रहे हैं और ऐसे शोभागो कौप किसका मिलेगा वक्ति विन ठाकूर बताते हैं कि शोक श्रीवाज की शोक शतन में बाड़ा तेरा भजुन लिखा है वक्ति विन ठाकूर बताते हैं कि श्रीवाज बोलते हैं कि ऐसे मेरा प्रोभू मेरे घर पे किर्तन कर नित्तो मेरा ऑप्राप्त हो शकते हैं जब को Secाए मलेगे बचाए प्रण बचाए जिलाने तो हम लोग के सकते हैं तो बला पुरो मत अब लोग रोना मत ऐसे तो ये हमारा घर पे नित्य कर रहे हैं ऐसे शोभगो ऐसे का लड़कॉप किसका मिलेगा तो आप लोग रोना बंद करो और रोना बंद नहीं करोगे और क्या है ये जो हमारा घर पे किर्टन में आया एक तो महाप्रुग को पता नहीं लगने का चाहिए जो भी किर्टन में आया इस किसी को भी पता नहीं लगना चाहिए कि मेरा पुत्र की दिहांत हो गया तो इसके कारण का महाप्रुग को कारण में पता लग जाया कोई नहीं बोल देगा इसलिए कई जो भी किर्टन में उसको भी पता नहीं लगना चाहिए और इसके अलबा आप लोग रोणा बंद नहीं करोगे और इस रोणा को स्रुवन करके यादी महाप्रुव की किर्टन में बाधा आए या उनके आनंद में कोई बाधा आए पोत्रो गया गया स्री बाध भी अगा में जाके चलांग लगा लगँ लगँए घटन में लगँए बाध कर दर जलांग लगा लगँए यह भी ने क्यूकि मेरे परिवस से मेरे घड़ पि महाप्रुव की आनंद में बाधा और मैं स्रिवाश इसको शहन करूँगा हो नहीं शकता कभी नहीं हो शकता है इसे स्रिवाश तो जी नहीं शकते शोज भी नहीं शकते इस बात को स्रिवाश इस बात को शोज भी नहीं शकते कि मेरे पडिवार से और मेरे दोरा महापरुव के आनंद में बाधा होगा मैं शौपन में वे नेश्व शक्त इस बात को तव आउर क्या कड़े जानते है महापरुव में सिर्वाश के अनुराग अपने डाल दिये मुपने, कपड़े डाल दिये आखोचे पानी माता लोग जहरने लगे जानके शिर्वाश आगे आगे प्रणाम करके फिर किर्टन कर रहे हैं तो किर्टन बहुत समयत किर्टन किया किर्टन करते करते शाड़े शाद घंका बात महापरु बोलता है प्रभु कहे मोर्चित्त क्यमण करे कुन दख भिया चे पंड़ी ते रो바 घरे तो बोला प्रभू बोलते है आज मेरे चित में क्या हो गया कौन सा दूख पंडित के घर पे हुआ है प्रभू स्रिवाश कहे प्रभू मुरकुन दूख जार घरे शुप्रशन तुमारो स्रिमुक बोला प्रभू क्योंकि ये परम तत्यगे नहीं है ये अग मायवद्द जीवि नहीं है जानते है जीविए शृभभ़ि क्ष्णि नित्यदार्स कृष्णि दध् टत्धस्थ शुक्ति भेद अभेद प्रकाश शृभदार्स उनके सेवा करना उनक आणंद परदार करना आपमाजीब की यह जो रचार्ण घच्र प्रमझज। यह जो प्यर्म अंठी ऋख भकतु है उजान्ते है यह लोग Atlantic अउसमनाग, सुफ में अगीनें होते हैं उसमें प्रभावीत नहीं होते हैं उसमें अनाधित नहीं होते हैं अ गारत कमेs मह अलौ टेखे diffic प्रहते हैं, इसके है भक्तों ये एंगा metro सुब करें, ये है इस्तित प्रह्ज़ है, तो मेरा क्या दूख है प्रुभू? मेरे घढ़ मे Hey Ce annist Supreme Sange वोना जिसको संतिष्ट होना उत्रश्व प्रशन्व है, मेरे क्या दूख होगा। आपको जरंज होगा, आपको कुछ दुख में बादा है, तभी मेरा दूख होगा, महा दुख, तभी मुझे होगा। तो, महन तो लोग जो है घड़ पे आये थे, तो, वो लोग याद़ पी स्रिवाश माना किया, फिर भी उन सब को सुनाई दिया, तो, बोला प्रफू, स्रिवाश की पुत्र जवाई उनके दिहान थो गया, बोला कब? बोला, शारे साद घंटा पहले, बोला मुझे कई बताया ने, तो ये शाब प्रफू की लिला, यादि ऐसे नही होता, स्रिवाश की महिमा कैसे प्रकाष होते, यादि प्रफू अंतरे में सब को जानते है, ये भक्तों को प्रमान देना है, जो मेरे पास में खरे है, ये भक बोला मुझे बताया ने, महापुरू रो के तुनन दे बैड़ गया, और चिंतान इसी शमाए महापुरू के शन्नाष लेने का समाई भी हो गया, शन्नाष लेने वाले है, तो महापुरू जी बता रहे कि ऐसे जो पुत्रो शोग भी मेरे प्रहम से उने जान पया, तो जो म बताया कहा है, तो भक्तो लोग ने पूछा प्रफू अभी आगा दे जी उनके शन्नाष कारना है, उनके शन्सकार आदी करना है, उन्तीम शन्सकार करना है, तो अला अगा दे जी जब, कहा है, जा के देखा पुत्र लेटे हुए है, माता जी लुक्चारी और से रो रही है, प्रूभु जी बुला, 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 प्रूभु हो गया आवी आवर इहा नहीं रशाकता हूँ अभी आप जहा भेजेंगे वहि मैं दुसरी और जा मेरा रहा हूँ तो आवी आव इहा नहीं रहा हूँ तो इह कृपा थो उस्हां ने जो पुढदिवार की दुसरी लोग के मन में थो शोक था इसके लिए बताता है बच्चे ने बताया कि प्रुफु कौन किसका बाफ है, कौन किसका तनाय है, कौन किसका पूत्र है, शोभी आपने आपने कर्मों को करेन भुंजन, सब आपने आपने कर्मों को भोग करते है, ये बच्चे से तत्व गयन दिया कि कोई किसी का समंद नहीं, ये तो मित्था समं आपने अपने कर्म को भोगने के लिए है, ये तो एक शापनो है, कुन किसका पुत्र है, कुन किसका पीता है, शवी आपने, कुन किसका माता है, तो शवी आपने अपने कर्म को भोग कर रहे हैं, इतना वलके प्रफु, बहुत अच्छा है, आपने जीतना दिन रखा था, उत स्रिवाश के घर पे मैं भोग किये हैं आभी अन्नो निर्वांदों जहां मेरे आप भीज रहे हुई मैं जह रहा हूँ आपके चरण कमले मेरा प्रणाम है आपके आपको यह रापका परियोकर के चरण में मेरा अपराद है तो प्रुष हमा कड़े इतना बोलके बच्चे दोबारा शूँ गए भक्त के साथ महाप्रू उन्तिम संशकार करने के लिए बच्चे को ठाके ले चले महाप्रू एकिर्टन करते करते चले देवतालोग आगे उपार पुष्पुल लेके गंगाजी देखे गंगाजी एक शडूप है देभी शडूप गंगाजी प्रुष्प हो गई महाप्रू ने लेके आपने हातों से गंगा में देने गंगाजी हाथ पड़ा के लिए गंगाजी देखे और मुझे आइसे श्वभाग गर का प्राप्त होगा गंगाजी उस पुत्रों के ले लिए और देवता लगने उपार से पुष्प विष्टी करे तो ऐसे श्वभाग गोग दो दो लोग का अंतिम श्रशकार चैतन्य महाप्रूप अपने हाथों से किये है एक स्रिवाश की पुत्रों और एक नमाचर्ज हरिदाष ठेकुर जानते है हरिदाष ठेकुर की मन में ऐसे ही था मालिक चला जाने के बाद शेवक को कुन पूस्ता आइसे मालिक के सामने ही हो जाय जो भी होना है तो स्रिवाश आदी भक्त लोग आ गया स्रिवाश को बोला बोला स्रिवाश आप तो जानते शंक्षार के रिती शंक्षार के रिती तो आप जानते ही है शंक्षारती शंक्षार मिलते है फिर जाते है एक साट जूरते है एक साड, ने इक साड में पूर खेल कुटम होती जाते यहागे जूरते जाते हैं, और अओगे जूरते हैं. तो तु तो संखार की रिती को अब जानते हो सुरिवाष, अब क्या बता हूँ मैं? तो श्रिवाश के चरण कमल पकार के शाड़ा पोड़ी बार चाड़ो हाई पकार को बता है जन में जन में तुम्हे पिता माता पूत्र प्रुभु तुमार चरण जन ना पाशरी कोभु जिखा नेशे खाने प्रभु के नो जन मुनाई तुमार चरण जन प्रेमा भुक्ती राई एक गीता में बता है पिता महर शोजगतु माता धाता पिता महर तो और दूसरे जागा भजन में भक्ती राई कृष्ण माता कृष्ण पिता कृष्ण धान प्रान कृष्ण माता है कृष्ण पिता है कृष्ण धान है कृष्ण धान है कृष्ण ही प्रान है सब के प्रान कृष्ण है तो चरण प्रकार के बल दिया प्रुफू आप ही मेरा माता है, आप ही मेरा पीता है, आप ही पुत्र है, आप ही बंदू है, आप ही शुड़ित है मेरे कोही पे जनम हो, जे खाने शे खाने, भक्त डिमांड नहीं करता है कि मेरे बोईकंट भेज़ दो, मुरे गुलग बिंदावन भेज़ आपके पास में रखना, ऐसे दिमान भक्त के नहीं है, जे खाने शे खाने प्रभूब, कैसे जनम हो, कैसे जनम हो, कैसे जनम हो, पश व by मेरा प्रहमाभक्ति रहे मेरा रिमाभवक्ति यह एक प्रार्थोन, उह कभी नहीन सोड़ते बख्त te नहीं यहां किरिज कीतो जनम, हौ, जहां दास भagबात किर्तन, bhaagबात पोषाद मिलेगा, सादू लोगवो दसन मिलेगा पोटे कीरियो हो परशादी मिलाएगा खाने के लिए, ये जो हमरे ये डाजबिन में जो कीरे भी बनते हैं, महापरशादी खाते हैं, तो इसलिए किर्थन शुनते हैं, तो इसी पुर का जेनक जे कोही पे मेरा जणम हो, तो महापरू ने शोचा, इसको अब क्या दू, देने के लिए तो नंद दोई, नंद न तोमार, चिते किसु बयथा, तुमी न भावियो यार, तो बोला, मैं याक्यला को दूंग, वे वी काम हो जाएगा, भाई को भी दे देते हैं, तो भाई तो अल्रेटी पुत्र पुत्र बन्दु गर पही रहते हैं, तो ने तनन्द प्रुह सरिवास क गड़े में बच्च के जई सी रहते है, तो भाई बन्द जत स्थाकुर बताते है, क्योंकि वो नित तनन्द प्रुह की आयूलाग भाग, और 24, 24, 24, 35, 24 साल की होंगे, तो भाई ते,altro चौति होंगे, तो अई से क पड़ी नही पहनते हैं, लेकिन बता भाई पद्धाव ल जाहना सहकते उनकी जी जी इससे हिंपनमालीदी हे थे। के गपलख कम आंदमपर को देखके। के जी जी गवनता घ्राव ची होते थे। तो बोला मैं आर रयनी तनन दो आपका पुत्रो हुं। और आपंण दुक उस्मा जायarl say दुट म600 मन बंद करो। तो यह से स्रिवाश के शमारपन तो यह है स्रिवाश की और एक दिन की बात है स्रिवाश के घड़ पे किर्टन परणम हुआ लेकिन स्रिवाश की जो शाश है वो भी किर्टन देखने चाहती थी तो किर्टन में परविश नहीं मिलते थे फिर भी एक धान रखने के लिए बास जैसे बनाया हुआ ऐसे होता है डोल बगरा बोलते है उसको उल्टा करके माताज विदर वैट गई महापरोजी किर्टन करते करते कुश मैबास बता है अस मेरा आनन्द नहीं है लगता है ऐसे कोई वेक्ती होगा जो रहने का योगो नहीं है किर्टन में है तो स्रिवाज देखा कोई नहीं फिर महापरोज़ था किर्टन कर बलने नहीं कोई नहीं होगा ऐसे कोई नहीं होगा जो रहना योगो नहीं है तो सिरिवाश गोर से देखा ढोन धन के देखा माताजी है छुनने में तो अच्छा नहीं लगता है कि माताजी के केश्प चोटी को पगार के महाँ उस सिरिवाश नहीं बाहर कर दिया उन्हें शास है माँ है लेकिन महाप्रू की आनंद की बाधा मरियादा की बंदन वो एचने सिरिवाश मरियादा उनका आदवर देने वाले लेकिन महाप्रू की आनंद की बाधा के तूलना में ये डाउन है इसलिए ऐसे कि शडवो भाव में सब्सक्राइब भाव से उनको आनंद परदान करना चाहिए अर एक वार दूसरी के दर शताय गया चापाल गोपाल चापाल आके दरवजा खटखटाया केड़तन में प्रवेश करने के लिए प्रवेश करने नहीं मिला एक दिन दो दिन गया बरे नराज हो गया बोला इसको कुछ अपमान करना चाहिए क्या करूँ इसको कुछ अपमान करना पड़ेगा कैसे न कैसे तो देवी पुजा की स्वागरी अंगन में उतकिर्टनंदर में होते अंगन में बहार कही पे रख दिया पताई करके सड़ाप की पत्रों बगरा शिंदूर खून फून क्या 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 रख दिये देवी पुजा की स्वागरी सब रख दिये और स्रिवाश ने शुबे देखा देखके लोगों को बुलाया रोट चीजा रहा था अरे इदर आओ इदर आओ क्या हो गया देखो मैं क जानते कोई ने कोई कारण होगा इसका तब मैं किया हूं मैं किया हूं तो और लोग या दि वो छूपाता ना लोग बोलता ने आप ही किया है और उस हमार पन कर दिया तो लोग बोल रहा था कावले जो बले ने ने आपने किया दूसरा कोई दूस्टों ने किया है इसे तो फिर भांगी को बुला के उस अपको हटाया और साबसे तरह कर दिये तो इसी प्रकार वैश्णव को दूसरी के पती भी कितनी उनकी शमारपन है हर उड़ से उनकी शेवक की उनके अपने महापरु के शमारपन है तो अपने पूत्र चले गए इसी हर प्रकार से फिर कैसे भने भगवान के उनकी निर्भार था इसके बाड़े में एक दिन महापरु जब शंदाश लेके कुमार हट्ट में कुमार सिरिवाश नवद दिम्ने जादा नहीं रहते थे क्योंकि महापरु के ष्मारण व Coleman करना बाते थे कुमार हट्ट में कर आते थे नवद दोने जहाघा गर है पहले मैं बताया तो कुमार हट्ट में महापरु जाके मिले एक दिन वह की रचा क्रणक्सारिक बात करने लग लागे मेंटेनिस की बात कर रहे हैं बोला स्रीवर्ष मुझे एक बात समाज में नहीं आती है क्या बात प्रफु तुम्हारा परिवर्त बहुत बड़ा है और नकर बगर भी रखे हो मेंटेन कैसे करते हो और मैं देखता हूँ आप तो कोई जाते नहीं कोई काम कोई पूजा आदी कुस यगोहवन कुस की करना कुस भी कारियर आप नहीं करते हो भीग भी नहीं मांगते हो तो संदनाश ले लेगा भिग नहीं मांग शकते हैं ठीक है तो कुछ नहीं कुछ तो करो और महापुर्व बिंदावंदाश इसके पहले बोल दिया कि आसकी शमाए ऐसे है कि कोई घर में बैठे रहेगा बुला ये एक बड़ भी कोभी आपोस में नहीं आने बाला है कजिता बरौपत कि बले लेगा पुलाओ प्लाइ कि अशफिर कर बौद तो कप्छ दिन इनमादिर में आणे वाला की आई अपने आने वाला है कुछ तो कुछ करते नहीं तु इतना मेंटें करेंको मेंटें कारो की बाई भैड छीक हो जा रहा आसे मालो कि आपको खाने पिनिन के लिए नहीं मिल रहे तब क्या कड़ो गए तो और ने ऐसे दिखा प्रुब मुझे समझ में नहीं आती क्या कि इसके बाद के मतलब समझाओ बोला मुझे और मेरे पड़ी बार को खाने पिनिन नहीं मिलेगा एक दिन देखूंगा दो दिन देखूंगा तीन देखूंगा तीन दिन के बाद घरा ले लूँगा गले में बांदूँगा पानी भर के गंगमे सीधा सीधा सहा कर दूँगा अपने को क्योंकि भगवान गीता में बताते हैं कि अनन्न चिंतें तेमाम ए जनापड़ पशते तेशम नित्तव जुकतनम जेगक शमम बहामी आहूं तो ये जोटा हो जाएगा जोटा हो जाएगा मैं कहीं नहीं जाओंगा ऐसे बास आईसे तेन देन खाने नहीं मिलेगा तो आईसे होंगा तो बोला अच्छा स्रिवाश तो बताया कि मैं पहले जिदो बताया कुई लक्षमी आदी भिख्शा करे लेकिन तेरे घर पे कोई बोस्ते की कभी कम नहीं होगा और तेरह अद्दैता चरियों का कोई कोई बोस्ते की कम नहीं होगा मैं शायम डोडो कैके दूंगा और जारागरास तो भी बुरह भी नहीं होगा जाएसे जो तरव उम्रों बले थे लेकिन वही इस्टेज में रहेगा उससे और जादा बुरे नहीं होंगे दोनों अधिताचरियों भी तो ऐसे उनको होर तरव से परिक्षा दिया तो अभी आपने पंचे तत्तों में उनको शामिल किया गया है और भी कोई यह है एक बार जगनात पूरी में बेरा किर्टन बेरा किर्टन बहुत महापरों अकलान आसते हैं और चारी ओर से भक्तों लोग देखते हैं तो भक्तों का एक कटन रहते हैं दो तीन एक नितन अन्दवादीतों पहले रहते हैं फिर भक्तों का रहता है तो आइसी बीज में किर्टन कर रहे थे स्रिवाश पंडित देख रहे थे एसी शमाए प्रताब रुद्र महारास के पीसे में खड़े थे तो प्रताब रुद्र महारास के दर्शन करने में थोरा तकलिब हो रहता था तो इसके बाद एक कौन है उसका नाम जो एक हरीचंदन हरीचंदन तो राजा का नकर है वो बार बार स्रिवाश को धका दे रहा था स्रिवाश पीसे मूर के नहीं देखता था तो हरीचंदन ने राजा के नकर है तो विफोसरे तो उसके उसके कड़ेगा तो राजा ने बुले है भोद भैगवान है उपे चाइतन्य के गंद से आपको एक थापर मिला मैं तो चाहता था है मुझे एक थापर आजी थापर था इस रथयात्रा के इस बिरहों के शमय उझारून के शाहन नहीं हुआ आप देखेंगे चैतन्न महा पुरू कि जो गण है जो प्रेमिक भक्तो है हर प्रेमिक भक्त के तिरवापते थे आभी होते है क्योंकि इसी श्रमाय जो भक्तो लोग जाते थे, महापुरूप से मिलते थे, बाते करते थे अभी रथे आत्रा से महा महा उश्राव है, रत के शंबुख विशाल किर्टन होने माले है, ये इसको इसमारन करके और कोई भक्तो शहन नहीं करते इसी श्रमाय अभी शिवान और प्रताप रुद्र महाराज जगनत पूरी जाते नहीं थे, शोर के चले गए, कि महाम पुरूप की श्मरन भी रहो जो शहन नहीं हो प्रता, तो आज की जो तिथी है, आज की तिथी में दशमी तिथी के दिन स्रिवाश पंडित अपने नितो लिला में शामील हो गया, बिला में दशमें करके और हमें उनके किर्पा से हमें भी किंचित, शमयर्पीद होना भगवान बिलाम के शेवा के लिए डेडिकेट होना, हमें प्रयarthन करना चीए हम सब लोग मिलखे क कि हे श्रीवाश पंडित में किर्पा करके महापुर के चरन कमल में हमें भी थृण स् इतना बोल के, जाय स्रिवाश पंडिते के, जाय स्रिपदेद पावन स्रि गौर हरी के, जाय स्रिवाश पंडिते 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 के, जाय स्र